रविंद्र चडीचा की पत्नी के साथ पुलिस कॉंस्टिबल ने खी मार पीट जानिए क्या है पूरा मामला नमस्कार दर्शकों आपके अपनी चैनल PMS मीडिया की देश दुनिया की खबरों में आपका बेहत स्वागत है इस तरह की ताजी तरीन खबरे अपनी स्क्रीन पर पाने के लिए हमारे चैनल PMS मीडिया को जल्दी से सब्सक्राइब कर लीजे और साथ ही नोडिफिकेशन के लिए प्रेस कर दीजे बेल आइकन हाल ही में टेस्ट क्रिकेटर रविंदर जड़ेजा की पतनी रिवा सुलंकी से एक पुलिस के कॉंस्टबल ने उनकी कार से मामूली तुर घटना के बाद हाथ अपाई की उसके बाद इसकी जानकारी जब रिवा सुलंकी ने पुलिस को दी तो पुलिस ने कॉंस्टिबल सजाए अहीर को गिरफतार कर लिया है ये घटना जामनकर में सारू सेक्शन रोड पर हुई जब रिवा जड़ेजा की कार से कॉंस्टिबल की मोटर साइकल को टक कर लगी और उसके बाद कॉंस्टिबल ने उन पर हमला कर दिया एक व्यक्ती ने खुद को इस घटना का चश्मदीद गवा बताते हुए कहा कि पुलिस कर्मी ने रिवा जड़ेजा को बहुत बुरी तरह मारा उसमें बेरहमी से रिवा के साथ मार पीज की और बहस के दौरान उसके बाल तक खीच दिये फिर वहां माजूत भीड ने बीच बचाओ कराया पुलिस मामले का संग्यान ले चुकी है कॉस्टिबल की गिरफतारी हो चुकी है मामले की छानबीन जारी है कॉस्टिबल को इस मामले में कड़ी सजा दी जाएगी तो चले इसी के साथ दीजे देश-दुनिया की खबरों स इजासत फिर हासर होंगे जल्दी ऐसी खास खबर के साथ तब तक के लिए नमस्कार